हेलो एवरिवन आज का हमारा टॉपिक है एलिमिनेशन मेथड और एलिमिनेशन मेथड में आज हमें बुक NCRT का एकक्साइज 3.4 करना है मैं एलिमिनेशन मेथड का इंडरेक्शन लास्ट वीडियो में बता दिया था अगar आपको उसका इंडरेक्शन आपने देख लिया है तो hopefully ये दोनों questions बहुत easily आप solve कर लेंगे फिर भी मैं exercise के दो questions को मैंने pick किया है इन दोनों questions को मैं solve कर रहता हूँ ठीक है अगर आपने elimination method का video नहीं देखा है तो मैंने descriptions में elimination method के जो introduction वाला part है उसकी link मैंने इसमें share कर दी है आप watch कर सकते हैं basically ये questions को आपको elimination method और substitutions method दोनों से करना है तो मैंने substitutions method भी करवा रखे हैं उसकी भी description में लिंक दे दिया है आप watch कर सकते हैं अभी मैं यहाँ पर इसे सिर्फ और सिर्फ elimination method से करवा हूँगा ठीक है आप substitutions method आप खुछ से कर लेंगे ठीक है चलिए यहाँ देखते हैं इसमें हमें क्या है कि suppose हमने इसे equation 1 late कर लिया इसे equation 2 late कर लिया जैसे कि मैंने last two days मैंने बताया था आपको कि हमें किसी एक variable को आपस में equal करना होता है ठीक है तो हमने देखा यहाँ पे कि यह दोनों आपस में equal है यह दोनों आपस में equal है लेकिन यह negative है यह positive है अगर मैं equation 1 में 3 से multiply कर दूँ यह plus का 3y हो जाएगा और यह हमारा minus का 3y है फिर add करने पे यह जो हमारा y वाला variable है यह eliminate हो जाएगा basically हमें क्या करना होता है elimination method में किसी एक variable को eliminate करना होता है तो हमने कर रहा क्या equation 1 में 3 से multiply करेंगे equation 1 में हमने multiply किया 3 से फिर हमने plus किया equation 2 को equation 2 देखिए आप यह मैं सोचना कि सर इस वाले वीडियो में जड़ा fast बता रहे है यह बात यही कि मैं इसमें fast बता रहा हूँ क्योंकि मुझे यह questions करवाने नहीं थे basically मुझे इसका word problem करवाना है ठीक है ना क्योंकि यह introduction में मैंने इन सारी चीजे इन से difficult difficult questions भी मैंने वहाँ पे solve करवा चुका हूँ ठीक है न दिस इसलिए मैं कह रहा हूँ आपको कि उस वीडियो को आप पहले आप watch कर ले खेर जली हम इसे देखते है equation 1 में हमने 3 से multiply किया अगर मैं यहां 3 से multiply करूँगा तो यह होगा 3x plus 3y is equal to 15 और equation 2 को हमने add किया equation 2 हमारा है 2x minus 3y is equal to 4 चली solve करते है तो जो आपको negative है और positive दूने cancel हो गिया 3 plus 2 5x is equal to इससे add कि जी कितना हैगा 19 तो x की value आ गई 19 upon 5 अब मरजी आपकी x की value 19 upon 5 को या तो first में put कर ले या तो आप second में put कर ले जहां भी put करेंगे value same आईगी ठीक है अगर सब्सक्राइब इससे हम put करते हैं first में protein first अगर मैं इसे first में put करता हूँ तो जहां पर x है वहां पर कितना हैगा 5 minus 19 upon 5 ठीक है इससे solve कर लेजे यहां पर 5 आएगा 5 को 5 से multiply केज़े 25 minus यह 19 हो गया ठीक है तो 25 में इसे 19 को minus केज़े तो यह आपका हो गया 6 by 5 तो x की y की value कितनी आ गई y की value 6 by 5 और x की value हमारी हो गई 19 by 5 अब एक बात समझें यहां पर इस questions को हमने solve किया है by elimination method अगर इस questions को आप substitution method से भी solve करेंगे तो values तो same ही आएंगे तो जो substitution method है वो आपको खुश्ते करना है अब यहां भी देखते हैं यहां पर क्या है इससे solve करना है method से तो हमने करना क्या है यहां पर कि पहले इससे हम standard form में convert करेंगे इसका हम lcm लेंगे इन दोनों का lcm कितना आपका आएगा 6 3 को x x multiply किजिए 3x plus 2 को यहां multiply किजिए 4y is equal to me कितना minus 1 तो यहां पर finally क्या बच्चा है 3x plus 4y is equal to minus 6 cross multiply कर दिया और इससे हमने relate कर लिया equation first अब इस पर काम करेंगे इन दोनों का lcm आपको हो गया 3 3 को x multiply किजिए 3x यहां multiply किजिए minus को y is equal to 3 तो यह आपको हो गया 3x minus y is equal to 9 यह हमारा equation 2 हो गया ठीक है ना सेम अब यहां देखें हमने देखा कि यह 3x है और यह भी हमारा क्या है 3x है यह दोनों आपस में equal हो गया तो एक variable पहले से हमारा equal हो चुका है बट यह भी positive है और यह भी positive है तो हम क्या करेंगे equation 1 को equation 2 से minus कर देंगे कि यह positive और यह negative बनकर दोनों eliminate हो जाएगा ठीक है तो हमने क्या करना है यहां पे equation 1 minus equation 2 तो देखते equation 1 हमारा क्या है 3x plus 4y is equal to minus 6 equation 2 ठीक है तो हमने equation 1 और equation 2 को यहां पे हमने लिख लिया अब क्या होता है कि जह हम minus करते है minus किस पे कर रहा है equation 2 पे इसका sign change कर जाएगे जो positive है वो negative जो negative है वो positive जो positive है वो negative तो आप देखे यह positive और यह negative यह जो आपका है दोना पसमे एक वोज़ यह positive negative cancel होगिया अब यह plus का 4y है और यह plus का y होगिया अब यह minus का y नहीं रहा तो plus का 4y plus का y कितना गया plus में 5y is equal to अब देखे माइनस में 6 और माइनस का 9 तो यह होगिया minus का 15 ठीक है cancel के जैसे तो y की value आपको भी minus का 3 अब इस y की value minus 3 आप यह equation 1 में put कर ले यह equation 2 में put कर ले ठीक है ना तो इसकी values को आप put कर लिजे खुछ से और से solve कर लिजे ठीक है ना to yourself आप इसे note कर लिजे इसके बाद हम what problem करेंगे ठीक है चलिए हम next question करते है question 2 का third part है और exercise 3.4 का आई है यह most important question है इस type के questions पेपर में पूछी जाते है अब आती आती है कि question 2 का मैं third part अड़े कर रहा हूँ what problem है first और second हमने इसलिए नहीं किया है कि substitutions method में जो 3.3 का जब मैंने solution अप्रोड किया था तो उसमें जो इसका जो first और second दो questions है वो इस type के questions मैंने पीछे करवा दिया था और मैंने वहाँ बताया था जो जिस type का मैंने वहाँ पे करवाया है अगर उससे similar questions यहाँ पे आते हैं तो मैं उससे solve नहीं करवाँगा क्योंकि बस यहाँ पर बस एक ही चीज़ की changing यह है कि यहाँ पे आपको करना है by elimination method और वहाँ पे क्या करना था by substitutions method equations तो वहाँ पे भी जैसे बने थे same equations यहाँ पे form करना है but difference यह है कि हमें यहाँ पे करना है by elimination method ठीक है न चुल्ब हम यहाँ पे देखते हैं क्या question दे रखा है कि the sum of the digits of two digit number is 9 क्या बोल यहाँ पे the sum of the digits of two digit number is 9 दो digit के number है उसका sum कितना है 9 है यह सब क्या होता है अभी बता हुआ हमाँ ठीक है पहले question देख लेते है फिर क्या लिगा हुआ है also 9 times this number is also 9 times this number is twice the number obtained while reversing the order of the digits find the numbers करा है कि जो भी number आपने form किया है दो digit का ठीक है ना तो करा 9 times this number हो जो number आप form करेंगे उसके 9 times किससे एकवल है is twice the number obtained while reversing the order of the digits अगर आप जो number आपने बनाया है अगर उस number के आप order को change कर देंगे तो किससे एकवल हो जाएगा twice हो जाएगा उसके अभी हमने जो बताया इन सब के क्या मतलब हुआ है अभी आप तो सारी चीज़े समझे में आपको आईगी देखे पहले आप यहाँ पर समझे एक example से अगर माल लिया जाए बात यहाँ पर दो digit number की हो रही है ठीक है ना तो अगर suppose यह हमारा दो digit का number 42 हमने को एक example ले लिया 42 दो digit का number तो बहुत साले होएगे तो हमने एक ले लिया 42 अब देखे इस 42 में यह जो 2 का place है यह हमारा once place है यह 2 जो हमारा है यह once place पे और यह जो हमारा 4 है यह हमारा tens place पे ठीक है ना आप इससे once place बोल देगे या इससे सबसे बैसे unit place बोल देगे यह हमारा कहा पे है unit place पे है और यह हमारा tens place पे है तो आप देखे इस 42 को जो हमारा unit place पे है तो इस 2 into 1 कर सकते है 2 into 1 फिर प्लस यह जो 4 हमारा 10th place पे इसका मिनिंग यह हुआ कि आप यहाँ पे 4 को multiply कर सकते हैं 10 से है ना तो 4 को 10 से multiply के जिए कितना हैगा 40 plus 2 को 1 से multiply के जिए कितना हैगा 2 तो अगर हम इन दोनों को add कर दे तो हमारा finally कितना आ रहा है 42 जो की वापस का यह आ गया तो यहाँ पे क्या कह रहा है यहाँ पे कह रहा है कि the sum of the digits of 2 digit number is 9 तो यहाँ पे 2 digit number की बात की जा रही है जब 2 digit number की बात की जा रही है तो उसमें 1 digit होगा हमारा unit place पे और 1 होगा हमारा 10th place पे तो हमें नहीं पता है कि unit place पे क्या है और 10th place पे क्या है तो हम let कर लेंगे यहाँ पे let digit at once place या digit at unit place b x हमने उच्छे x माल लिया and digit at 10th place by उसे हमने y late कर लिया तो ध्यान से देखें जो unit place पे है उसे हमने x late किया है जो 10th place पे है उसे हमने y late किया है तो number जो आएगा therefore number जो हमारा बनेगा number obtained जो हमारा number बना वो क्या होगा अब खुद देखें कि 10th place पे हमारा y है तो जो 10's place पी होता उसको 10 से multiply करते है फिदावले से के आगा, प्लस और जो unit place पी होता, उसको 1 से multiply करते है तो 1 into x के आएगा, 1 जैसे यहां पे देखें, यह 4 कहाँ पे था 10's place पे था, तो 4 की multiply हमने किसे कर रही है 10 से, और यह 2 कहाँ पे था unit place पे तो 2 की multiply हमने किसे कर रहे किए 1 से है ना तो ये y हमारा किस place पे 10s place पे है तो इसलिए हमने 10y किया फिर plus x हमारा कहाँ पे unit place पे इसलिए हम इसलिए हम इसलिए 1 से multiply किया ठीक है ना तो ये हमारा क्या हो गिया number option हमने ये number पाया अगर हमने x को मान लिया unit place पे और y को माना हमने 10th place पे के लिए लित्ते वादे अब यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर क्या लिखा हुआ है अच्छा एक चीज़ इसमें और given है तो यह हमारा दो डिजिट का नमबर एक हमारा क्या है x हमारा unit place पे है एक डिजिट है और y हमारा 10th place पे यह भी एक डिजिट है जिसे यहाँ पर 42 हमारा क्या है 42 पर एक हमारा डिजिट 2 है और एक हमारा क्या 4 है 2 हमारा unit place पे है 4 हमारा कहाँ पे है 10th place पे है तो इस line का मतलब यह हुआ कि the sum of the two digit number is 9 इसका meaning यह हुआ अब यहाँ पे case 1 ले लो case 1 में according to question जो आपका दोनो जो आपका digit है unit place पे और tense place पे इन दोनों का sum आपका है 9 आपने इसे equation 1 माल लिया ठीक है अब हमारा है case 2 में अब case 2 को देखे case 2 में क्या कह रहा है कह रहा है also 9 times this number is कौन सा number यह वारा number this number twice the number obtained by reversing the order of the digits समझें किया बोलना चाह रहा हूं मैं जैसे एक छोड़ा से example हमने यह 42 लिया है अगर मैं इसके order of digits को change कर दूँ ठीक है ना तो यह क्या बन जागा 24 अब यह 24 होने के बाद क्या हुआ जो tense place पे था वो shift कहा पे हो गया tense place पे अब यहाँ पे हम क्या करेंगे 10 को multiply करेंगे 2 से फिर plus 1 को multiply करेंगे 4 से क्योंकि अब यह जो हमारा 2 जो पहले unit place पे था अब वो कहाँ पे shift हो गया है tense place पे इसका मतलब क्या बोलेंगे हम कि जो 42 को अगर हमने reverse किया reverse करने पे क्या बनगे 24 के लड़ है अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारा number actual क्या है 10 y plus x है अगर मैं इस number को change कर दूँ अगर इस number को मैं change कर दूँ याँ पहले case 2 से पहले आप यहाँ लिखे after after reversing ठीक है new number हमारा क्या आएगा new number new number अब देखिए जो 10s place पे यहाँ पे क्या आजाएगा unit place तो यहाँ पे कितना आएगा 10x फे प्लस जहाँ पर x से वहाँ पे क्या shift हो जाएगा y तो यह तो हमने क्या जैसे हमने number को जैसे हमने after reversing जैसे हमने reverse किया digits को तो new number हमारा क्या हो जाएगा जहाँ पे 10s place की जो digit था वहाँ पे हमारा unit place आगया जो unit place का digit है वहाँ पे क्या चला गया 10s place का digit चला गया तो हमारा जो new number बन कर आया हो क्या आगया 10x प्लस का y अब यहाँ से आप पढ़िए अब यहाँ पे क्या given है कि also 9 times this number कौन सा number यह number इस number का 9 times तो case 2 में हम लेंगे case 2 में 9 into 10y plus x वो किससे एक वहल है is twice the number obtained by reversing the order of the digits जिस order of the digits जो हमने change किया है जिससे जो हमारा new number बन कर आया है इसका क्या है twice है मतलब यह 10x plus में यह क्या हो गया y ठीक है आपको बहुत ही carefully से समझना पड़ेगा important question है अगर आपको अगर समझने problem हो रखी होगी तो आप एक पर वीडियो को pause करें आप फिर से पीछे जाएं फिर से इसको पूरा देखें आप 100% समझने में आपको आएगा ठीक है न multiply करते हैं तो यह आपको होगा 90y plus में 9x is equal to 20x plus में 2y ठीक है minus करते है plus के 2y को इधर minus किजिए तो यह आपको होगा 88y यह plus में 9x है और यह 20 को इधर किजिए तो minus में आपको हो जाएगा 11x is equal to 0 ठीक है तो अब इन दूरों में देखे 11 common है 11 common ले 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 आप तो यहाँ पर आगए आपको 8y minus में x is equal to 0 हाना तो finally आपके पास यहाँ पर किया बचा 8y minus x equal to 0 8y minus x is equal to 0 क्योंकि यह 11 0 is equal to होगा नहीं तो 11 अटा यहाँ पर कितना 8y minus x is equal to 0 तो यह मेरा 8y minus x हो गया तो 8y minus x को आप लिख दूँ कैसे minus का x plus में 8y is equal to 0 यहसे equation आप 2 late कर लें ठीक है ना जब इसे हमने 2 late कर लिया तो आप देखें आप यह equation first equation second है यह plus का x है यह हमारा minus का x अगर मैं इन दूरों को add कर दूँ ठीक है ना y is equal to 9 और यहाँ पर given है minus का x plus में 8y is equal to 0 अगर मैं इन दूरों को add करूँगा तो यह देखें यह minus plus cancel 8y plus y 9y is equal to 9 plus 09 यह cancel out हो गया तो y की value 1 अब इस y की value 1 को इस y की value 1 को अगर आप put करते हैं कहाँ पर second में put करते हैं या first में put करते हैं अगर मैं put करते हूं first में यह तो simple है put in first अगर मैं first में put करते हूं यहाँ पर तो जहाँ पर y वहाँ पर 1 आएगा अब 1 को अधर shift किजिए कितना आएगा 9 minus 1 is 8 तो यहाँ से x plus 1 is equal to 9 तो x के value कितनी आ गई? 8 ठीक है? और हमें क्या करना था? हमें find the numbers हमें number निकालना है कौन सा number? जो हमने number obtained किया यह 10 y plus x therefore हमने यह mention करना है therefore जो हमारा number है वो number क्या आएगा? 10 y plus x है ना तो हमने यह लिगा 10 और y की value कितनी है? y की value 1 है तो आप यहाँ पर लिखो 1 plus 8 जो यहाँ पर यह x है x के place पर कितना आएगा यह हमारा 8 तो plus में कितना हो गया यहाँ पर? 8 हो गया ठीक है ना? तो 10 plus 10 ठीक है ना? यह हमारा number हो गया ठीक है न? required answer आप एक सीज़ देखें यहाँ पर इसको आप match करें इसमें क्या बोला है? कि the sum of the digit of two digit number is 9 तो आप खुँद देखें एक digit हमारा 1 है और एक digit हमारा क्या 8 है? 8 जो है unit place पर है और 1 कहाँ 10 place पर है अगर हम दोनों digit को add करें तो कितना आएगा? 9 आएगा? आप question में क्या बोला है? The sum of the digits of two digit number is 9 ठीक है? तो यह हमारा finally answer हुआ है आप इसे carefully समझें और इसे आप note कर लें ठीक है? कमारा next question है Question 2 का 4 part है इसमें given है Mina went to a bank to withdraw rupees 2000 She asked the cashier to give her rupees 50 and rupees 100 notes only Mina bank जाती है और cashier से 2000 rupees की demand करती है और cashier से बोलती है कि उसे rupees 50 और rupees 100 notes only चाहिए मतलब जो उसे 2000 rupees चाहिए वो rupees 50 और rupees 100 के form में चाहिए ठीक है? मतलब rupees 50 और rupees 100 के notes ही चाहिए और कितने चाहिए? 2000 चाहिए ठीक है? And complete rupees हमें 2000 चाहिए और Mina got 25 notes in all और Mina को इस टाप से 25 notes मिलते है कितने के? rupees 50 और rupees 100 के she received तो उसे ने, Mina ने rupees 50 के और rupees 100 के कितने notes पाएं ठीक है? आपको ये find करना है कि number of rupees 50 notes और number of rupees 100 notes तो ये दो हमारा यहाँ पर unknown quantity है ठीक है? तो हम यहाँ पर let कर लेंगे let number of rupees 50 notes is equal to x कि हमें rupees 50 और rupees 100 notes निकालने है number of number of rupees 100 notes is equal to y देखें समझें के दियान से इस बात को कि यहाँ पर ये कह रहा है कि Mina cashier से 2000 rupees के लिए ठीक है? और 2000 rupees वो विड्रो करवाती है ठीक है? और cashier को वो ये कहती है कि हमें जो 2000 rupees note देंगे आप वो rupees 50 और rupees 100 के फॉर्म में देंगे के लिए इतनी बात है इस टाइप से Mina को complete 25 notes मिले तो आप देखें यहाँ पर rupees 50 कितने notes से x rupees 100 कितने notes से y तो x plus y अगर मैं rupees 50 notes number of rupees 50 और number of rupees 100 उन दोनों को add करूँ तो किस से equal होगा? 25 notes के equal होगा ठीक है? तो आपने case 1 लिया ठीक है? x plus y is equal to 25 आपको समझ में रहा है कि 25 से equal क्यों होगा? क्योंकि x हमारा क्या है? number of rupees 50 notes है number 50 rupees के notes कितने है? x है और 100 rupees के notes कितने है? y है तो x plus y equal to my total number of notes कितने किवेन है? 25 इसलिए x plus y equal to कितना हुगा? 25 अब समझेंगे यहाँ पर case 2 में बहुत सिंपल है बस थोड़ा सा mind click करना है कि क्या कहना चाहता है question में ठीक है? अब question में कहा रहा है कि मीना went to a bank to withdraw rupees 2000 मीना बैंक जाती है और कितने पैसे विटो करती है? 2000 किस शकल में पाती है पैसे? rupees 50 और rupees 100 के शकल में पाती है तो अब देखें यहाँ पे 50 rupees के notes उसके पास कितने है x है तो 50x plus 100 rupees के notes उसके पास कितने है y तो कितने आएगा 100y और उसे कम्प्लीट कितने पैसे विटो करती है 2000 तो यह 2000 होगी है ठीक है इसमें से आप देखें 50 common है 50 common ले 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 आप तो x plus 2y is equal to 2000 0 से cancel होगी आपका यह तो finally x plus 2y is equal to आपका 40 होगया यह हमारा equation 2 होगया ठीक है अब हमने देखा दोनों equation में x यहाँ भी है x यहाँ भी है यह दोनों आपस में equal है यह दो variable आपस में equal है equation 1 को हम equation 2 से minus कर देंगे equation 1 minus equation 2 equation 1 हमारा है x plus y is equal to 25 और equation 2 हमारा x plus 2y is equal to 40 है ठीक है ना देखे यहाँ पर है यह हमारा equation first है यह हमारा equation second है अगर हम minus कर रहे है तो यह जो plus है वो minus बन जाएगा plus minus जो plus है वो minus ठीक है अब plus x minus x का इसल minus में 2y plus का y minus y is equal to minus का 40 अब plus का 25 minus 15 ठीक है यह cancel y की value कितनी हो गई 15 और y की value put करते है first में put in first first हमारा क्या है x plus y equal to 25 तो x plus y y की value कितनी आई है 15 is equal to 25 तो x की value कितनी हो गई 10 minus कर दे हैं पिसे तो 10 हो गई ठीक है तो therefore x हमारा क्या है number of rupees 50 notes तो finally आप पांसर कितना हो गया therefore तो देखें आप यहां पे तो number of rupees 50 notes कितनी हो गए 10 और number of rupees 100 notes कितनी हो गए 15 है ना तो आप खुद देखें यहां पे मिना got 25 notes in all मतब रुपीज 50 और रुपीज 100 के जो notes मिना ने पाए थे और 25 पाए थे आप देखें यह रुपीज 50 के 10 notes हो गए रुपीज 100 के 50 हो गए इन तोनों को एड़ किजे कितना हैगा 25 तो 25 हो गया और और भी चेक करना है cross check करनी आपको और पाए कीतना हम差不多 के तुरुपीज 2000 की थे is तोरुपीज 2000 के थे है ना आप यहां देखे मिना के पास 50 रुपीज के नोच कितने हैं準10 है तो 50 को मल्टिप्लाई किजे 10 से फिर फिर प्लस रुपीज 100 से कितने है 15 तो हंडिडünden को कितना हुआ 2000 है न होफिली आपको समझ में आजाए इसलिए मैंने बताया है आपका अंसर यहां तक हो चुका है ठीक है न आप इसे नोट के लिए ठीक है एस कुशन को बहुत द्यान समझने है ठीक है न इस ताइप के क्वेशन था आपको 3.3 में मैंने वहां पर नहीं करवाया था और अबने का आगे में करवा हूं ठीक है न अब बहुत केरीफुल समझेंगे यहां बहुत सिंपल बिल्कुल ही डिफिकल नहीं है थोरा सा लॉजि इसमें किया एक फिक्स चार्ज है, फॉर थ्री डेस के लिए, जो चार्ज है वो फिक्स दे, फिर उसके बाद क्या कह रहा है, एडिशनल चार्ज फोर इच दे दे राफ्टर, उसके बाद हर दिन के लिए एक अडिशनल चार्ज है, जिस अब क्या बताऊंगा अभी आपको, 7 days के लिए, या लिखाब 7 days के लिए book रखती है, तो क्या पे करती है, rupees 27 पे करती है, ठीक है, while sushi paid 21 for the book she kept for 5 days, ठीक है ना, उसको आप कर ले, 5 days के लिए है, यहाँ 7 days में वो 27 पे करती है, और यह 5 days में कितना पे करती है, 21, तो हमें find क्या करना है, find the fixed charge and the charge for each extra day, meaning यह हुआ कि यहाँ पे हमारे कोई 2 unknown है, एक तो fixed charge है, और एक हमारा क्या है, additional charge for each day, हर एक दिन के लिए जो हमारा additional charge है, क्या हो निकालना है, तो 2 unknown quantity है, very first unknown quantity हमारा है, fixed charge, second unknown quantity हमारा क्या है, additional charge for each day, ठीक है ना, तो आपको वर्ड प्रालम में यह पता करना होता है, कि यह वो 2 unknown quantity क्या है, क्या find करना, ठीक है, सबसे prime target हमारा ही होता है, कि वो unknown quantity क्या है, उसे find करना, चलिए हम देखते हैं, let's early हमने, fixed charge को, हमने माल लिया, rupees x, और additional charge को, additional charge, additional charge for each day, for each day, उसको हमने माल लिया, rupees y, ठीक है ना, तो अब यहाँ देखिए, इसमें आपको क्या बताया, first condition क्या कह रहा है, कि सरीथा, सरीथा paid, rupees 27, for a book, kept for 7 days, देखिए, 7 days उसने तो बुक क्या किया, बुक रखी, आपने पास 7 दिन, उसके लिए उसने कितना पे किया, 27, but उन 7 days में, fixed charge क्या है, यह fixed charge जो है, वो है, first 3 days के लिए, यह fixed charge जो है, first 3 days के लिए, यह fixed charge जो है, first 3 days के लिए, इसका मतलब यह हुआ, कि fixed charge में, आपका 3 days include है, यहाँ पे हम, श्राइड में लिए 3 days, ठीक है, तो वो जो, यहाँ case 1 में, case 1 में, जब हम सरीथा की बात कर रहे है, तो सरीथा complete बुक जो अपने पास रखी है, वो 7 days रखी है, ध्यान समझेंगे, अभी मैं roughly बता रहा हूँ, 7 days के लिए, 7 days क में, 3 days क्या था, fix, 3 days क्या था, fix, मतब 3 days, 3 days के लिए, जो charge हमारा था, और rupees x था, इन 7 में से, आप क्या कर रहें, 3 को तो आप निकाल दे, और 3 days के लिए हमारा charge कितना x है, तो इसे हम 3 days, प्लस में कर सकते हैं, 4 days, और यह 3 days के लिए हमने charge के खट्टे क्या मान रखा है, rupees x जो के मारा fix है, तो जहां पर 3 days है, वहां पर क्या आएगा, वहां पर आएगा x, फिर प्लस, अब देखें यहां पर, additional charge for each day, अब यह 4 days है, और एक बीन का charge हमारा कितना y है, और इस टाइप से हमने कितने extra 10 रखे, additional days हमारे पास कितने रखे, 4 days, means कितना आएगा, 4 into y, समझे second case करते हैं, अगर मैं इसा case 2 करूं, case 2 में देखे, case 2 में क्या बोला है, case 2 में given है, sushi paid 21 rupees 21 for the book, she kept for 5 days, अगर वो 5 days के लिए book रखती है, तो 5 days के लिए कितना पे करती है, 21, ठीक है न, तो आप यहां आप फिर से मैं summarize कर रहा हूं, और यह 5 days के लिए रखती है, तो 5 days के लिए वो pay करती है, आपको rupees 21, और 21 pay करती है, ठीक है न, 21 pay करती है, तो 5 days में, first 3 days के लिए fix है, इसको दो part in break कर दें, यह क्या है हमारा, 3 days, 3 days के बाद आपका अगला क्या हो जाएगा यह, 3 days, plus में कितना है का यहां पे, 2 days, equal में कितना हो गया 21, आप खुद देखे, यह 3 days के पे कितना है, rupees y, तो हमारे पास कितने additional days है, 2 additional days हो गया, it means that जहां पे 3 days है, वहां पे कितना आपको आएगा, x, जहां पे आपका 2 days है, वहां पे कितना आएगा, 2 into my y, ठीक है न, equal में कितना आगया, 21, ठीक है न, यह तो मैंने समझाने के लिए लिखा ता आपको, तो यह आ value आजाएगी, जो x की value आएगी, वह हमारा क्या होगा, fix charge होगा, जो y की value आएगी, वह charge, additional charge हो जाएगा, चार्ज पर दे, तो hopefully आपको यह समझ में आ चुका है, और किसे आप खुछ से solve करेंगे, solve करकर आप मुझे comment में बताएंगे, कि आपका fix charge क्या आया, और additional charge क्या आया तो आप comment में बता सकते हैं, और मैं try करूंगा, कि उसमें वीडियो बना दूँ, ठीक है न, all the way, anyways, आपके से note कर लेजे,